देहरादून से एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जहां एक रेस्ट कैंप स्थित होप स्कूल में 29 अप्रैल को यूपीएचसी रीठा मंडी की ओर से स्वास्थ्य शिविर लगाया गया था, जिसमें शिविर में बच्चों के स्वास्थ्य परीक्षण के साथ ही उन्हें आयरन फॉलिक एसिड की दवा दी गई थी। जिसके बाद मंगलवार यानी 7 मई को जब स्कूल खुला तो शिक्षकों ने बच्चों को पाँच पाँच M L iron folic acid की दवा पिलाई, लेकिन कुछ देर बाद ही अचानक बच्चों के पेट में दर्द और उल्टी होने लगी। ऐसे में स्कूल के शिक्षक भी घबरा गए और आनन फानन में बच्चों को लेकर दून अस्पताल पहुंचे, जिसके बाद घटना की जानकारी मिलते ही बच्चों के अभिभावक भी अस्पताल पहुंच गए। तो वहीं जब बाल रोग विभाग के associate professor doctor Gaurav Mukhija और emergency incharge doctor Mukesh Upadhyay ने इमरजेंसी में बच्चों को देखा तो उन्होंने बताया कि बच्चों ने संभवतः खाली पेट दवा पी है, जिसमें दवा की खुराक ज़्यादा नहीं थी, लेकिन खाली पेट होने की वजह से पेट में दर्द और उल्टी हुई, जिसमें गनीमत की बात रही कि अस्पताल में प्राथमिक उपचार मिलते ही बच्चों की तबीयत में सुधार होने लगा और एक घंटे बाद बच्चों को डॉक्टर की देखरेख में रखा गया। इसके बाद उन्हें घर भेज दिया गया।